समझिए, देखिए एक हज़ार पीस पर खर्च कितना होगा। हम यहाँ पर खर्च दर्शा रहे हैं। खर्च हो सकता है आपको दिखाई ना दे, खर्च आपको खरीदने में तीन सौ रुपया आएगा, अधिकतम दो सौ पचास से तीन सौ रुपया। और यहाँ पर जो लिखा गया है अन्य सामग्री, अन्य मसाला सामग्री, जो उसका मटेरियल होता है वो तो चालीस पचास साठ रुपया में मिल जाता है, फिर भी हमने उसका मूल्य सौ रुपया यहाँ पर दर्ज कर दिया है। तो देखिए आपका खर्च टोटल कितना हो गया, चार सौ। आप जोड़ सकते हैं यहाँ पर कि दस रुपया का चार, एक हज़ार में दो सौ पचास प्लेट ही तैयार हुआ और दस रुपया के हिसाब से बिक रहा है, तो आपका सेलिंग कितना हो गया, पच्चीस सौ रुपया। और आपने खर्च किया है चार सौ रुपया और आपका सेलिंग हो रहा है पच्चीस सौ रुपया, अर्थात अढ़ाई हज़ार रुपया। और बचत कितना होगा, बचत पर ध्यान से देख लीजिए, बचत की बात। दोस्तों हम में से ज़्यादा लोग धंधा तो करना चाहते हैं लेकिन बड़ा रिस्क लेना नहीं चाहते हैं। वो ज़्यादा पैसा लगाकर धंधा शुरू नहीं कर पाते हैं क्योंकि वो रिस्क नहीं ले पाते हैं। उनके पास पैसे की कमी नहीं होती है, फिर भी वो ज़्यादा पैसा लगाने से डरते हैं। इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमने बहुत से पीछे वीडियो बना चुका है या आज भी हम लेकर आए हैं कि एक पढ़ा लिखा या बुद्धिमान आदमी नॉर्मल पैसा लगाकर दस से पंद्रह हज़ार रुपया पर डे कमा सकता है। जी हाँ, ये सुनने में थोड़ा ज़रूर कड़वा शब्द है कि एकदम शुरुआत में ही दस पंद्रह हज़ार पर डे। जी हाँ, ये कोई फेक वीडियो नहीं है, हम आपको यहाँ पर समझाने वाले हैं या आप बोर्ड पर देख भी सकते हैं कि क्या लिखा है। फिर भी हम आपको कुछ टॉपिक देंगे जिससे आप दस से पंद्रह हज़ार रुपया पर डे, चार पाँच हज़ार रुपया तो आप नॉर्मल रूप से कमा सकते हैं। तो हम आपको ज़्यादा समय नष्ट नहीं करेंगे, हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। मैं हूं आपका दोस्त Jai Prakash Yadav, teacher and novel writer. जी हाँ, आप चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। देख लीजिए, इस बिजनेस का नाम है गोलगप्पा, pani puri, fuchuka आदि। बहुत से लोग तो इस घटना के बाद जो हम अभी बताए हैं कि गोलगप्पा, pani puri, fuchuka, इसके बाद वीडियो ही नहीं देखेंगे, यहीं से काट कर हट जाते हैं कि छोड़ो ये क्या बताएगा। लेकिन आपको हम दुकान आप, आपको नहीं बेचना है खड़े होकर, हम आपको प्रोसेस बताने वाले हैं कि आप कैसे दस से पंद्रह हज़ार रुपया पर डे कमा सकते हैं, थोड़ा सा खोपड़ा का इस्तेमाल करके। जी हाँ, थोड़ा सा बुद्धि का इस्तेमाल करके आप कैसे कमा सकते हैं। देखिए, इस बिजनेस का नाम है गोलगप्पा, pani puri, fuchuka. अलग अलग शहरों में अलग अलग अन्य नामों से भी जाना जाता होगा।
लेकिन ये दो चार नाम फेमस है। तो देखिए, इसके लिए हमने कुछ आवश्यक चीज़ों को लिखा है, हम बताएंगे कि ये कहाँ से मिलेगा और आपका इसमें पैसा कितना इन्वेस्ट होगा। मामूली रूप से दो से तीन हज़ार, पाँच हज़ार के आप अंडर में ही इस धंधे को शुरू कर सकते हैं। ये कोई ज़्यादा बड़ा इन्वेस्ट नहीं है कि आप रिस्क लेने से डर जाएंगे कि पाँच हज़ार रुपया फंस गया अब क्या होगा, ऐसा कुछ नहीं है, उससे कम पैसे में ही शुरू हो जाएगा। देखिए, आवश्यक चीज़ें इसमें क्या-क्या होती है। भेन, इसको आप ठेला खोमचा भी बोल सकते हैं। आदमी आपको नहीं करना है, पहले हम बता चुके हैं। आदमी आप, आपको आदमी रखना पड़ेगा, कहाँ से मिलेगा हम सभी प्रोसेस बताने वाले हैं। उसके बाद ये चीज़ कहाँ से मिलेगा, गोलगप्पा या fuchuka और अन्य मसाला सामग्री क्या-क्या होता है, तो हम इसी पर बात करने वाले हैं। देखिए, आप शुरुआत में पहले दिन से ही दस या पंद्रह या इससे अधिक आपके क्षमता के अनुसार या आपके एक्सपीरियंस के अनुसार आप इससे अधिक दुकानों का मालिक बन सकते हैं। जी हाँ, आप पहले दिन से ही दस दुकानों का मालिक बन सकते हैं। पहले समझिए, हम एक दुकान के बारे में बात करेंगे, उसी पर आपको समझाएंगे कि कितना खर्च आएगा, क्या क्या आएगा। इसलिए आप वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहे। अगर आपको ये वीडियो फेक लगता है तो आप यहाँ से जा सकते हैं, लेकिन अगर आप अंत तक देख लेते हैं तो आपको काफ़ी हेल्पफुल मिलेगा, काफ़ी सहायता मिलेगी धंधा को करने में। और आप बाकी अपना काम करते रहिए, आपके काम दूसरे लोग करेंगे। तो चलिए हम देख लेते हैं। देखिए, ठेला खोमचा, आप सोचेंगे कि हम ठेला खोमचा पहले कहाँ से बनवाएंगे, उसको बनवाने में तो बारह से पंद्रह हज़ार रुपया लग जाता है। जी नहीं, बिल्कुल नहीं, ये सब भाड़े पर उपलब्ध है। जी हाँ, ठेला खोमचा पहले आप समझ लीजिए। ठेला खोमचा जो pani puri गोलगप्पा करके मिलता है, एक छोटे आकार का होता है और एक बड़े आकार का होता है, जिसमें साइकिल वाला टायर ट्यूब अर्थात बड़ा साइज का चक्का लगता है और एक छोटा सा पहिया होता है, छोटे से एक टेम्पू के चक्के के बराबर। <coughs> तो देखिए, छोटा वाला ठेला यही pani puri के लिए ज़्यादा फेमस है। ये कितना पर मिल जाएगा? ये पर डे बीस से पचास रुपया भाड़े पर उपलब्ध है। जी हाँ, आप पता करिए अपने शहर में, आप ज़रूर आपको मिल जाएगा। देखिए, बीस से पचास रुपया पर डे के हिसाब से ये एक एक ठेला खोमचा बाज़ार में उपलब्ध है। जी हाँ, इसको कराने वाले बहुत से लोग हैं, बना कर रखे हैं, उनको बैठे बैठाए दाम मिल जाता है। तो बीस से पचास रुपया पर डे के हिसाब से एक ठेला आपको मिल जाएगा। आपको एक आदमी को हायर करने की ज़रूरत पड़ेगी। आप किसी लड़के को रख सकते हैं, पार्ट टाइम दोपहर के बाद का समय है या कोई भी व्यक्ति कर सकता है। वो 200 से लेकर 300 रुपया पर डे पर रहेगा। देखिए जो हम इधर लिख रहे हैं पर डे के हिसाब से लिख रहे हैं, पर डे के हिसाब से सभी मिल जाएंगे। देखिए 200 से 300 रुपया पर एक आदमी आपको आसानी से मिल जाएगा जो आपके fuchuka या गोलगप्पा को सेल करेगा। उसके बाद ये कितना का मिलता है गोलगप्पा, बस ये तो बात हम आगे बताएंगे अभी, लेकिन आपको ये चीज़ आसानी से मिल जाएगा और आपका बचत कितना होगा तो आप इस वीडियो में देखते रहिए। ये तो आप समझ गए कि 20 से 50 में, अगर आपका शहर ज़्यादा कॉस्टली हो तो 60 70 या 100 रुपया भी पर डे हो सकता है, इससे अधिक नहीं। और जो व्यक्ति 300 350 रुपया पर डे कमाएगा उसका इनकम लगभग 10,000 रुपया पर मंथ हो जाएगा। तो यह बहुत से आसानी से मिल जाते हैं ये लोग। उसके बाद चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि गोलगप्पा आपको मिलेगा कितना पर, कितना उस पर इन्वेस्ट होगा और बचत कितना होगा। आप आवश्यक सामग्री तो समझ गए होंगे। देखिए ये गोलगप्पा या fuchuka या जो भी आप बोले pani puri, ये 1000 पीस करके एक पैकेट मिलता है और इसका मार्केट में रेट है होलसेल, होलसेल 250 से लेकर 300 रुपया तक अधिकतम है। कहीं पर 250 तो कहीं पर 300, इसी के आसपास इसका मूल्य रहता है। अर्थात 250 से 300 रुपया में 1000 गोलगप्पा आपको आसानी से मिल जाएगा। और यहाँ पर है अन्य सामग्री, उसके साथ छोला या चोखा आप जो भी कहें वो चीज़ रहता है, और इमली का पानी, खट्टा पानी और अन्य सामग्री रहता है, उसका खर्च भी आप 100 रुपया जोड़ सकते हैं। तो देख लीजिए हम आपको खर्च बता दे रहे हैं यहाँ पर। अब आपका खर्च कितना होगा। आपने गोलगप्पा खरीद लिया 1000 पीस। देखिए 1000 पीस अर्थात एक दुकान, एक दुकान में दो दो तीन तीन हज़ार पीस एक एक दिन में सेल हो जाता है। अगर आप मार्केट में नए उतर रहे हैं फिर भी आपका एक दुकान से 1000 पीस तो खूब आसानी से सेल हो जाएगा। पहले आप प्रोसेस को समझिए। देखिए 1000 पीस पर खर्च कितना होगा, हम यहाँ पर खर्च दर्शा रहे हैं। खर्च हो सकता है आपको दिखाई ना दे, खर्च आपको खरीदने में 300 रुपया आएगा, अधिकतम 250 से 300 रुपया। और यहाँ पर जो लिखा गया है अन्य सामग्री, अन्य मसाला सामग्री, जो उसका मटेरियल होता है वो तो 40 50 60 रुपया में मिल जाता है, फिर भी हमने उसका मूल्य 100 रुपया यहाँ पर दर्ज कर दिया है। तो देखिए आपका खर्च टोटल कितना हो गया, 400। इसमें अभी दो चीज़ हमने छोड़ा है, ये आदमी और ये भेन का खर्च हमने यहाँ पर बता दिया है, उसको भी लास्ट में ऐड करेंगे। फिर देख लीजिए आपका सेलिंग कितना हो जाएगा।
चार सौ रुपया में आपको एक हज़ार मटेरियल तैयार हो जा रहा है और आपका सेल कितना होगा, सेलिंग कितना होगा। तो यहाँ पर आप समझ लीजिए कि दस रुपये का चार पीस मिलता है fuchuka, गोलगप्पा या pani puri, आप जो कहें, दस रुपया में चार पीस मिलता है। जी हाँ, किसी किसी अन्य शहर में तो वहाँ पर तीन तीन या दो दो पीस ही मिलता है, लेकिन चार पीस नॉर्मल रूप से सभी जगह अवेलेबल है। तो देख लीजिए चार पीस दस रुपया में, तो एक छोटी सी गणित है, आप समझ सकते हैं कि अगर चार पीस, चार पीस अर्थात एक प्लेट, तो एक हज़ार में कितना प्लेट तैयार होगा, एक हज़ार में कितना प्लेट, तो 250 प्लेट तैयार हो जाता है। अर्थात 250 जगह चार चार पीस करके ये गोलगप्पा दिया जा सकता है और उसका रेट है दस रुपया। देखिए यहाँ पर दस रुपया, आप कहीं भी आप खा कर देख लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा, दस रुपया का चार ही मिलेगा या इससे कम भी हो, कहीं कहीं एक दो अधिक मिल जाए, पाँच मिल जाए, लेकिन चार नॉर्मल रूप से प्रत्येक जगह है। इसका रेट आप जोड़ सकते हैं यहाँ पर कि दस रुपया का चार, एक हज़ार में दो सौ पचास प्लेट ही तैयार हुआ और दस रुपया के हिसाब से बिक रहा है, तो आपका सेलिंग कितना हो गया, पच्चीस सौ रुपया। और आपने खर्च किया है चार सौ रुपया और आपका सेलिंग हो रहा है पच्चीस सौ रुपया, अर्थात अढ़ाई हज़ार रुपया। और बचत कितना होगा, बचत पर ध्यान से देख लीजिए, बचत की बात, बचत चार सौ ये वाला खर्च पहले हम जोड़ लेते हैं कि टोटल खर्च कितना आ रहा है। अब आप इधर देख सकते हैं, देखिए आपका पहले टोटल खर्चा कितना होगा, टोटल खर्च चार सौ रुपया का ये वाला मटेरियल पूरा सेट एक हज़ार पीस का, ये गोलगप्पा प्लस अन्य सामग्री चार सौ रुपया। और आपका शहर अगर ज़्यादा कॉस्टली है तब भी सौ रुपया में एक भेन आसानी से पर डे के हिसाब से मिल जाएगा। उसके अलावा एक आदमी का खर्च तीन सौ रुपया, आप साढ़े तीन सौ चार सौ भी अधिकतम मान सकते हैं, लेकिन दो सौ से पचास से तीन सौ रुपये में एक आदमी एक दिन के लिए मिल जाते हैं। फिर आप इसको जोड़ लीजिए, चार और पाँच और तीन, आठ सौ रुपया, आठ सौ रुपया। और आपने सेल किया है पच्चीस सौ रुपया का, और आपका देखिए यहाँ पर पच्चीस सौ रुपया का सेल हो गया और आपका खर्च हो रहा है आठ सौ रुपया। अब आप यहाँ से निकाल सकते हैं कि कितना हो जाएगा। तो देख लीजिए पच्चीस सौ में से आप आठ सौ को घटा दीजिए, हमने अधिकतम हाई रेट करके रखा है, इससे कम ही आपका खर्च आएगा। तो देखिए यहाँ पर आ रहा है सत्रह सौ रुपया, सत्रह सौ रुपया, सत्रह सौ के भी आप छोड़ दीजिए, आप इसको पंद्रह सौ मान लीजिए, पंद्रह सौ अर्थात एक हज़ार से ज़्यादा तो खर्चा आएगा नहीं। अधिकतम आप एक हज़ार रुपया खर्च निकाल देते हैं पर डे का, तब भी आपका पंद्रह सौ रुपया सिर्फ एक हज़ार पीस सेल करने पर बच रहा है। अगर आपने दस दुकान शुरुआत में ही खुलवा दी है, दस भेन आपने शुरुआत में ही रख लिया है, तब बचत जोड़ सकते हैं। पंद्रह सौ में दस से गुणा कर लीजिए, आ गया पंद्रह हज़ार। किसी दिन आपके एक दो आदमी न आए, उस दिन भी आप दस से बारह हज़ार रुपया प्रत्येक दिन कमा सकते हैं। इस तरह आपका मंथली कितना हो जाएगा तो आप यहाँ से देख लीजिए। अगर आपने पंद्रह हज़ार रुपया, देखिए आप इससे ज़्यादा कमाएंगे, लेकिन हमने पंद्रह हज़ार रुपया ही रखा है। अगर एक दिन में पंद्रह हज़ार रुपया कमा रहे हैं तो एक महीने में आप कितना कमाएंगे, आप गुणा कर लीजिए। पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन जीरो और एक जीरो, चार जीरो, आप कर सकते हैं कि कितना आ जाएगा, चार लाख पचास हज़ार, साढ़े चार लाख रुपया महीना। जी हाँ, साढ़े चार से पाँच लाख रुपया पर मंथ कमा सकते हैं। बस थोड़ी सी बुद्धि लगाना है और इस पर उतारू हो जाना है। आप इसको ध्यान से समझ लिए हैं। जी हाँ, इस वीडियो के बारे में अगर आपके पास कोई राय है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। अगर वीडियो आपको वास्तव में हेल्पफुल लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा तथा घंटी वाले बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप हमारे किसी भी वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आसानी से देख सके, आपके पास पहुंच सके। वीडियो को प्रेम पूर्वक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।